अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel. I hope आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। आप लोग की दुआ से मैं भी ठीक हूँ। आज मैं अपना ब्लॉग बाईस सितंबर से शुरू कर रही हूँ। मॉर्निंग से समय कुछ दस बज रहा था। यहाँ पे मैं अपने घर का पर्दा जो है कर्टन्स वो चेंज कर रही थी। दिन था हमारा जुम्मा, उसके बाद हमको नमाज़ पढ़ना था, कुरान पढ़नी थी। न कुरान पढ़ी, फिर अजान हुआ, नमाज़ पढ़े, क्योंकि नमाज़ पढ़ने से एक सुकून सा महसूस होता है। पढ़ने के बाद अच्छा दिन भी रहता है, क्योंकि हम लोग को नमाज़ किताब ज़रूरी रहता है करना। जुम्मा या कोई भी दिन हो, हम लोग को ज़रूरी रहता है। हर एक दिन इंसान किताब पढ़े, नमाज़ पढ़े, अल्लाह से दुआ करे तो हर एक सपना, हर एक मुसीबत सब दूर हो जाती है, सपना भी पूरा हो जाता है, हर मुसीबत बीमारी से फिर शिफा मिलती है। हम लोग को भी नमाज़ पढ़ना चाहिए और अल्लाह से दुआ करना चाहिए। हम लोग जो सोच रहे हैं अपनी ज़िंदगी में करना चाहते हैं, फाइनली वो हो जाए। फिर मैं नमाज़ वमाज़ पढ़ ली, फिर उसके बाद मुझे लंच करना था, फिर मैं गई लंच के लिए। मैं मंगाई थी बिरयानी, उसको मैं बिरयानी खाई क्योंकि मैंने नाश्ता भी नहीं किया था, मुझे भूख लगी थी तो मैंने बिरयानी मंगाई, उसको खाई। फिर उसके बाद खाने के बाद मुझे बनाना था अपनी अम्मी के लिए रोटी, उसके लिए मैं बनाई रोटी और अंडे की भुर्जी। ये देखिए मेरे अंडे की भुर्जी भी रेडी हो चुकी थी। और मैं यहाँ पे रोटी बनाने जा रही थी। ये देखिए, क्योंकि वह अंडे भुर्जी के साथ रोटी अच्छी लगती है। और फाइनल में रोटी बेल रही थी तो मेरी रोटी बार बार मुड़ जा रही थी। ये देखिए रोटी खाने से, क्योंकि मेरी अम्मी को रोटी पसंद है, वो ज़्यादा चावल नहीं यूज़ करती हैं। ये देखिए बार बार मेरी रोटी चिपक जा रही थी, क्योंकि जुम्मा का दिन था, नमाज़ किताब करने के बाद ही इंसान खाना खाता है। ये देखिए मैं तीन चार रोटी बनाई थी, सिर्फ ज़्यादा नहीं बनाई क्योंकि दोपहर में कोई रहता नहीं है। फिर उसके बाद शाम का टाइम हो गया था, तकरीबन चार से पाँच। ये ट्यूशन पढ़ रही थी मायरा, इसको दिन में नहीं सोई थी तो बुक लेके अपना खुद कुर्सी पे ही लेट के सो गई है। फाइनली उसके बाद शाम का टाइम हो गया था, मुझे डिनर तैयार करना था, तो मैं डिनर में आज बनाने जा रही थी भिंडी मसाले वाली, जिसकी रेसिपी मैं आप लोग से शेयर करी हूँ, क्योंकि ये मसाले की भिंडी मेरे अब्बू को बहुत पसंद है। फिर यहाँ भिंडी चढ़ा रही थी, इसके लिए प्याज मिर्चा सब तड़के में डाल के अच्छा सा प्याज को गोल्डन ब्राउन कर रहे थे। यहाँ पे मैंने आलू शिमला मिर्च बैंगन की सब्ज़ी बनाई थी, ये देखिए।
अपनी भिंडी जो कट करके रखी थी उसको ये प्याज में और मिर्च में उसको अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। फिर उसके बाद सारे मसाले को डाल के अच्छे से इसको पकाती रहूँगी। ये देखिए फिर मेरा डिनर रेडी हो चुका था। फिर शाम का टाइम हो गया, मैं यहाँ पे आइसक्रीम मंगाई थी, वो एंजॉय कर रहे थे। साथ ही साथ मौसम भी बहुत अच्छा था, तकरीबन नौ साढ़े नौ बजे बारिश होने लगी। ये देखिए कितनी ज़ोरों से बारिश हो रही थी, मौसम भी बहुत अच्छा हो गए थे, ठंडी ठंडी हवा भी आ रही थी। मैं बाहर खड़ी थी, फिर उसका भी एक क्लिप ले ली मैं बाहर का। ये देखिए बारिश देखो कितनी अच्छी सी हो रही है। ये बारिश होने के बाद क्योंकि मेरे अब्बू अभी आए नहीं थे, उनको डिनर करना था, फिर उसके लिए मैं यहाँ पे मछली ली थी। वीडियो यहाँ बीच का ये क्लिप लेने के बाद आ गई किचन में। यहाँ पे मुझे मछली फ्राई करना था, उसको फ्राई करने के लिए रख दी थी। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो रही है। फिर उसके बाद हमारा डिनर होने के बाद हम लोग सो गए। फिर उसके बाद न नेक्स्ट मॉर्निंग हो गया, मायरा यहाँ सो के उठ गई थी। सो के उठते ही मुँह धुली फ्रेश करे, उसको बाद उसके बाद ये सबसे पहले ला के दुकान से चीज़ी खाने लगती है, मुझे कुरकुरे चाहिए, चिप्स चाहिए। ये खाने के बाद इसको मैं रेडी करी स्कूल के लिए। ये देखिए चाय पी, उसके बाद चिप्स खाने लगी। ये खाने के बाद इसको मैं रेडी करी स्कूल जाने के लिए। जब रेडी होके स्कूल चली जाती तब मैं अपना कुछ काम करती हूँ। इसको बहुत एंजॉय करके खा रही है, ये देखिए। इसका पूरा लुक ड्रेस का देख सकते हैं, स्विमिंग वाला ड्रेस पहन ली है आज, रात में पहन के ही सो गई थी। तो इसका ड्रेस चेंज करी, इसको स्कूल के लिए तैयार करी, उसके बाद ये गई। उसके बाद हमको चाय पीना था तो फाइनली नेक्स्ट डे हो गया था। फिर उसके बाद हम चाय पी। इस मायरा स्कूल जाने के बाद ही मैं चाय पीती हूँ आराम से। उसको नाश्ता करा के स्कूल भेज के चली जाती हूँ। उसके बाद चाय पीती हूँ, फिर उसके बाद अपना आगे काम करती हूँ। चाय पीने के बाद मैं किचन में अपने लग गई। किचन साफ़ करना था, आप लोग देख सकते हैं मेरा किचन कितना ज़्यादा गंदा था। पहले इसको अच्छे से पानी डाल के भिगो दी, फिर उसके बाद इसको अच्छे से कपड़े से, कॉटन के कपड़े से अच्छे से इसको साफ़ करूँगी फटाफट। पहले मैं गैस साफ़ कर लेती हूँ, टाइल्स जो उसको भी अच्छे से पोंछ देती हूँ, तब उसके बाद मैं अपना बर्तन वर्तन धुलती हूँ। फटाफट इसको धुली, वॉश करी, सब अच्छे से साफ़ कर दी, क्योंकि किचन साफ़ रहता है तो अच्छा लगता है देखने में। ये देखिए किचन साफ़ करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि मैं सबसे पहले किचन साफ़ करती हूँ, उसके बाद ही झाड़ू पोछा करती हूँ, क्योंकि किचन साफ़ हो जाएगा तो देखने में अच्छा लगता है। पहले किचन साफ़ करने के बाद ही कचरा जो रहता है वो गिर जाता है, तो फिर झाड़ू आराम से लगा के पोछा लगा दें तो हमारा जो घर है अच्छे से क्लीन हो जाता है। फाइनली जो मेरा गैस है वो अच्छे से साफ़ है, जो टाइल्स पे थोड़ा खाने के छिट्टा या मसाले के पड़ा रहता है उसको साफ़ कर दूँगी। उसके बाद मैं अपना जो बर्तन है उसको, ज़्यादा बर्तन नहीं था, दो चार ही थे, तब उसको मैं अच्छे से धुलूँगी।
ये देखिए जो हमारा रैंक था वो भी अच्छे से मैं साफ़ कर दूँगी क्योंकि जो खाना सब सामान गिरा रहता है, उसको साफ़ करने के बाद ही मैं अपना बेसिन में सारा बर्तन इकट्ठा करके रख दी थी। तब मैं ये साफ़ करने के बाद मैं अपना जो बर्तन है वो अच्छे से धुलूँगी। ये देखिए किचन हमारा जो है अच्छे से साफ़ हो गया है। दो चार ही बर्तन थे उसको धुलना था। ये देखिए ज़्यादा बर्तन नहीं रहता, सुबह मॉर्निंग में नाश्ते में ज़्यादा नहीं रहता, डिनर में ज़्यादा बर्तन रहते हैं। ये देखिए मैं दो चार ही थे प्लेट, दो गिलास, एक दो कप ही थे, उसको अच्छे से धुल के मैं लगा दूँगी। फिर उसके बाद जो पानी गिरा रहता है किचन में, फिर उसको वाइफर करके अच्छे से साफ़ कर देती हूँ। तब उसके बाद मैं कुछ करती हूँ। ये देखिए जो हमने बर्तन थे अच्छे से खिंगाल के बस लगा दूँगी स्टैंड में जल्दी से। दो ही चार मिनट लगते हैं, ज़्यादा बर्तन तो रहते हैं, जल्दी से धुल जाता है फाइनली। फटाफट जल्दी से बर्तन धुल लो, उसके बाद फिर कुछ आगे काम करो। फिर मैं ज़्यादा काम ही नहीं रहता, सुबह मैं कर लूँ, उसके बाद दिन भर कुछ काम ही नहीं रहता। मैं थोड़ा थोड़ा अपना जो ब्लॉग वीडियो रहता है इधर उधर का शूट करके आप लोग से शेयर कर देती हूँ। I hope आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगता होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट्स कर दीजिएगा। अब मैं किचन में अपने जो पानी गिरा था उसको वाइफर कर दूँ। यहाँ पे मैं आ गई झाड़ू लगाने के लिए क्योंकि मेरा घर बहुत ज़्यादा गंदा था। फाइनली मैं झाड़ू लगा के पोछा लगा दूँगी, फिर हमारा जो घर है अच्छे से क्लीन हो जाएगा। घर अच्छा क्लीन हो जाता है सुबह में कर लो, फिर दिन भर घर गंदा नहीं होता। बच्चे रहते तो गंदा करते हैं, नहीं तो उसके बाद घर अच्छे से साफ़ साफ़ दिखता है, देखने में भी अच्छा लगता है। ये देखिए मैं झाड़ू अपना है जो अच्छे से लगा ली हूँ पूरे घर में। अब सिर्फ पोछा लगाना है, पोछा लगा के मेरा जो घर है वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। फिर अगर आप लोग को मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि मेरा वीडियो में कोई लाइक्स व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियो को फुल देखिए, आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगेगी तो please like share comment subscribe ज़रूर कर ले मेरे चैनल को। मैं ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँगी आपके लिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।